नमस्कार, आज हम बात करेंगे सिर में होने वाली फोड़ी फुंसी के बारे में, जिसे folliculitis डिकैल्वंस भी बोलते हैं। तो आप में से ऐसे लोग जिनको सिर में हमेशा खुजली होती है, छोटी छोटी फोड़ियाँ हो जाती हैं, फोड़ी फुंसी बार बार होती है और वहाँ पे खुजाने के बाद कुछ पस जैसा, खून जैसा निकलता है और वो होने के साथ साथ बाल भी झड़ते चले जा रहे हैं कि मतलब फोड़ी आती है, वहाँ पे खुजली होती है, जब फोड़ी ठीक हो जाती है तो वहाँ पे स्कार या फिर कुछ उसके घाव के निशान बन जाते हैं और उस जगह के बाल निकलते चले जा रहे हैं। अगर इस तरह की तकलीफ़ है तो वो तकलीफ़ होती क्यों है, उसके बारे में Ayurveda में क्या बोला है, किस तरह के इलाज करने चाहिए, पूरी की पूरी जानकारी आज इस video में। स्वागत है आप सभी का Mishraveda में और आज हम बात कर रहे हैं folliculitis डिकैल्वंस के बारे में, जिसे आम बोलचाल की भाषा में हम सिर में होने वाली फोड़ी फुंसी बोलते हैं। तो हम फोड़ी फुंसी ही बोलेंगे, ऐसे बड़े बड़े नाम क्यों यूज़ करना, ठीक। तो आप में से ऐसे लोग जिनको सिर में बार बार फोड़ी होती है, फुंसी होती है और छोटे छोटे जैसे पिंपल्स होते हैं ना, उस तरह के होंगे, उसमें कई बार पस होगा, कई बार डैंड्रफ होगा, बहुत खुजाने का मन करेगा, इस तरह की तकलीफ़ होती है। और ये होने के बाद फिर वहाँ से बाल झड़ने की तकलीफ़ हो जाती है। तो इस बीमारी को Ayurveda में बोलते हैं अरुणशिका। जी हाँ, अरुणशिका इस बीमारी का आयुर्वेदिक नाम है। सबसे पहले ये बीमारी होती क्यों है, तो Ayurveda में इसके बारे में ऐसा बोला गया है कि जो कृमि होते हैं, मतलब हमारे शरीर में जो कीड़े होते हैं, उनके 20 अलग अलग टाइप के कृमि इन्फेक्शन बोले हैं। 20 अलग अलग टाइप के कृमि हमारे शरीर में होते हैं और वो अलग अलग रोग करते हैं, जैसे कफज कृमि, पुरुषज कृमि, मलज कृमि, इस तरह के उनके अलग अलग नाम हैं। तो जब रक्त धातु के अंदर के जो कृमि हैं, जो कि Ayurveda में बोला है कि वो दृश्य अदृश्य होते हैं, मतलब आंखों से इतना दिखाई नहीं देते, उस तरह के कृमि जब सिर में पहुंच के उसके साथ अगर कफ मिल जाता है तो इस तरह की बीमारियां हमारे सिर में पैदा करने का काम करते हैं। इसी को अगर मॉडर्न टर्म में हम बोलें तो जो बाल झड़ना है उसे मॉडर्न टर्म में एलोपेशिया बोलते हैं, ठीक। कोई भी बाल झड़ रहा है तो उसे एलोपेशिया बोलेंगे। अब ये दो टाइप से होता है, एक सिकाट्रेशियल एलोपेशिया और एक नॉन सिकाट्रेशियल एलोपेशिया। तो जो नॉन सिकाट्रेशियल एलोपेशिया होता है उसमें क्या होता है, आपके बाल झड़ते हैं बट आपको सिर में कोई इन्फेक्शन नहीं होगा या सिर में कोई फोड़ी फुंसी ये सब कुछ नहीं होगा आपको। बट जो सिकाट्रेशियल एलोपेशिया होता है उसमें क्या होता है कि आपके सिर में फोड़ी फुंसी या फिर खुजली मवाद इस तरह की तकलीफ होगी और वहाँ पे घाव बनेगा। जब भी वो फोड़ी चली जाएगी तो वहाँ पे घाव बढ़ेगा और वहाँ के जो बाल है वो परमानेंट उड़ जाएंगे, हमेशा के लिए उड़ जाएंगे। इस तरह की तकलीफ देखने मिलती है। ऐसे ही हमारे पास एक पेशेंट थे, चलिए उनकी दिनचर्या देखते हैं। उनकी दिनचर्या देख के आप समझ जाएंगे कि ये बीमारी होती क्यों है, क्योंकि मॉडर्न में बोलते हैं अननोन इटियोलॉजी है, मतलब इसका एग्जैक्ट कारण क्या है वो हमें पता नहीं, पर स्टफिलोकोकस ऑरियस नाम का एक बैक्टीरिया होता है, उनका कहना है कि इस बैक्टीरिया के कारण सिर में फोड़ी फुंसी ये होती है और वो तकलीफ होती है।
सबसे पहले ऐसे एक जो पेशेंट थे उनकी पहले दिनचर्या देख लीजिए क्या था। हरियाणा के एक पेशेंट थे जिन्होंने ऑनलाइन कंसल्टिंग ली थी और उन्होंने कहा था कि उनको सिर में बहुत सारी फोड़ी फुंसी होती है, उसकी उन्होंने फ़ोटोज़ भी भेजी थी और ये फोड़ी फुंसी के कारण वो हमेशा परेशान रहते हैं, दवाइयाँ खाते हैं, थोड़ा आराम मिलता है, फिर हो जाता है। तो जब हमने उनसे दिनचर्या उनकी पूछी तो ये देखिए यहाँ पे लिखी हुई आपको दिनचर्या उनकी दिख रही होगी। सबसे पहले वो जो पेशेंट थे वो सुबह आठ बजे उठते थे। आठ बजे उठने के बाद एक से डेढ़ गिलास पानी पीते थे बिना प्यास के। फिर दिन में पाँच बार उनकी चाय होती थी, पूरे दिन में मिलाकर पाँच बार वो चाय लेते थे और चाय में वो भी भैंस के दूध की मीठी चाय होती थी, ठीक। ग्यारह बजे नाश्ता करते थे, हफ्ते में दो से तीन बार दही खाते थे भैंस के दूध की। दिन में दो से लेके साढ़े चार बजे तक वो सोते थे, फिर शाम को उठकर चाय पीते थे। आठ बजे दाल रोटी चावल खाते थे और साढ़े दस बजे फिर से भैंस का दूध आधा लीटर पीते थे। अब इस दिनचर्या में हुआ क्या, तो आप देखेंगे कि सारी की सारी जो उनकी खान पान वाली आदत है वो कफ प्रकोप और कृमि बढ़ाने वाली आदत है। जैसे कि बिना प्यास पानी पीना, दिन में पाँच बार भैंस के दूध की चाय पीना, दही खाना भैंस के दूध का, दिन में सोना और रात में फिर से भैंस का दूध पीना सोने से पहले। तो ये सारे जो जिनकी आदतें होती हैं, मतलब ऐसे लोग जो कफ बढ़ाने वाले आइटम खाते हैं, दूध एक तो कफ बढ़ाता है, भैंस का दूध कई गुना ज़्यादा कफ बढ़ाने का काम करता है। दिन में सोने से कफ बढ़ता है, रक्त और मांस धातु खराब होती है। तो ऐसे लोग जो व्यायाम नहीं करते, दिन में सोते हैं, बार बार खाते हैं, बहुत ज़्यादा मीठा, खट्टा, नमक, मिल्क प्रोडक्ट, चॉकलेट, आइसक्रीम, इस तरह की चीज़ें खाते हैं, उनके शरीर में क्या होता है, कफ दोष बढ़ जाता है। कफ दोष बढ़ के वो रक्त को खराब करता है और रक्त और कफ खराब होके सिर में इस तरह की बीमारी होती है। तो अगर आपको बार बार सिर में फोड़ी फुंसी हो रही है और उसके कारण आपके बाल झड़ रहे हैं, तो आपको सबसे पहले जो दिन में सोना बंद करना पड़ेगा। मीठे जो ज़्यादा आइटम अगर आपकी खाने की आदत है वो बंद करके थोड़े से मूंग, मसूर, जौ, ज्वार, बाजरे की रोटी या फिर करेला, परवल, इस तरह की सब्जी, इनको आपको इंट्रोड्यूस करना होगा। इसका Ayurveda में ट्रीटमेंट क्या है, तो Ayurveda ने बोला है कि इसको ठीक करना है, कृमि मतलब कीड़ों को ख़त्म करने वाली जो भी औषधियाँ हैं वो ले लो और कफ कम करने वाली दवा ले लो तो आपको आराम हो जाएगा। जैसे कि त्रिफला और विडंग एक बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन है। त्रिफला पाउडर आधा चम्मच, विडंग पाउडर वन फोर्थ चम्मच अगर दिन में दो से तीन बार शहद के साथ लेते हैं तो कफ को कम करता है, कृमि को कम करने का काम करता है। ये कॉम्बिनेशन नहीं जमता तो भृंगराज और गिलोय भी बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन है, कफ को कंट्रोल करेगा, रक्त को क्लियर करेगा। तो आधा चम्मच भृंगराज पाउडर, आधा चम्मच गिलोय का पाउडर, वो खाना खाने के बाद शहद के साथ लेना बहुत अच्छा फ़ायदेमंद रहेगा। त्रिफला के पानी से बालों को धोना, रात में त्रिफला सौ ग्राम पानी में भिगा दो, एक लीटर पानी में सुबह छान लो, उस पानी से अगर आप बाल को क्लीन करते हैं तो फोड़ी फुंसी कम होने में मदद होगी। जो लोकल इन्फेक्शन है, पस है, उनको कंट्रोल होने में आपको फ़ायदा देखने मिलेगा। इसमें जलौका चरण नाम का एक ट्रीटमेंट होता है जो बहुत अच्छा काम करता है, जिसको कि लीच थेरेपी भी कई बार बोला जाता है। तो लीच थेरेपी या फिर जलौका चरण मतलब लीचेस जो होती हैं उन्हें सिर में जहाँ जहाँ इन्फेक्शन हो रहा है वहाँ पे लगाने से वो जो अशुद्ध रक्त होती है उन अशुद्ध रक्त को वो सक कर लेती है और सक करके जो भी वहाँ पे इन्फेक्शन हुआ है उसे ठीक करने में मदद करती है। और बाकी इसमें बहुत सारी आयुर्वेदिक दवाइयाँ भी है, त्रिफला गुग्गल, आरोग्यवर्धिनी, सूक्ष्म त्रिफला, गंधक रसायन, स्वर्ण माक्षिक, गिलोय, ऐसी बहुत सारी औषधियाँ हैं जो कि आप आयुर्वेदिक डॉक्टर को दिखाकर ले सकते हैं। कई बार ये इन्फेक्शन इतना ज़्यादा होता है कि वहाँ के बाल भी निकालने पड़ते हैं, या कई लोगों के बाल इस लेवल के झड़ जाते हैं कि पूरा गंजापन आ जाता है। वो होने के लिए फिर वमन नाम का एक चिकित्सा होता है पंचकर्म में, मतलब औषधि पाँच दिन खिला के एक दिन रेस्ट रखते हैं, उस दिन तेल मालिश करते हैं और सातवें दिन आपको औषधि आयुर्वेदिक काढ़ा पिला के वॉमिट उल्टी कराते हैं, जिससे कि एक्स्ट्रा जो कफ दोष है वो शरीर का निकल जाए और बार बार जो अगर आपको फोड़ी फुंसी होने की टेंडेंसी है तो वो कवर होने में मदद मिले। तो ये जो कुछ उपाय है वो आप कर सकते हैं। लोकल सिर पे लगाने के लिए नीम का तेल आप लगा सकते हैं, वो अच्छा बहुत अच्छा काम करेगा। कड़वापन जिनको चल जाता है वो नीम के तेल का दो दो ड्रॉप अगर नश लेते हैं, नाक में भी डालते हैं, तो जो भी कृमि है वो उसे ख़त्म करने का काम करता है और कफ दोष को कम करने का काम करता है। तो ये बीमारी कफ और रक्त, ये दो चीज़ें खराब होने के कारण होती है, इनको ठीक कर दोगे आपकी बीमारी अपने आप निकल जाएगी। तो ये तो था सिर में होने वाली फोड़ी फुंसी के बारे में, उसके बारे में Ayurveda क्या कहता है। उस बीमारी का नाम अरुण शिखा है और उसमें कहा गया है कि कफ और कफ को ठीक कर दो, रक्त को साफ कर दो, जो कृमि है उनको ख़त्म कर दो, आपकी बीमारी ठीक हो जाएगी। इसके बारे में आपको जानकारी कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और किस टॉपिक पर आप वीडियोस देखना चाहते हैं वो भी कमेंट करके बता सकते हैं। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें।